आज की वीडियो में मैं आपको 684 की फेक्टर ट्री बनाना से कहूंगा फेक्टर ट्री बनाने से पहले आपको पता होना जरूरी है कि प्राइम नंबर क्या होते हैं वे नंबर जो बन से डिवाइड हो या फिर अपने आप से डिवाइड हो क्या कहलाते हैं prime numbers कहलाते हैं example के लिए 2357 and so on यह कुछ आपके prime numbers हुए इसके आद इसमें आपको टेबल साना जरूरी है फिर जिस तरह से ट्री की branches होती हैं उसी तरह मैंने 684 की तो branches बना लिए लेप साइड में आपको अमेशा prime number में लेगा राइड साइड में अगर आपका prime number आ जाता है तो वहीं पे इसकी फेक्टर ट्री क्लोज हो जाएगी तो स्टार्ट करते हैं तो इंटू 342 684 हुआ राइड साइड में अभी आपका prime number नहीं आया तो फेक्टर ट्री और आगे बढ़ेगी 200 2 x 171 342 हुआ राइड साइड में अभी भी prime number नहीं आया तो फेक्टर ट्री और आगे बढ़ेगी 3 x 57 171 हुआ राइड साइड में 57 है जो की एक prime number नहीं है तो फेक्टर ट्र और आगे बढ़ेगी 3 x 19 57 हुआ राइट साइड में 19 है जो की एक प्राइम नंबर है इसका मतलब है कि इसकी फेक्टर ट्री नहीं पर क्लोज होगी अब आपको चेकर करना है कि आपकी फेक्टर ट्री सही है अगरलत इसके लिए आपको लेफ्ट टू राइट चलना होगा लेफ्ट टू राइट चलते टाइम आपको सभी के सभी नंबर प्राइम नंबर ही मिलेंगे फिर इन प्राइम नंबर को आपस में मल्टिप्लाइ किया आता है मल्टिप्लाइ करने के बाद इसका रिजल्ट हमेशा वही होगा जिसकी आपको फेक्टर ट्री बनानी थी 2 x 2 x 2 2 x 3 x 19 684 हुआ इसका मतलब है कि आपकी factor tree एकदम सही है और 2 x 2 2 x 3 19, 684 के prime factors भी होईगे और अगर आपको 684 की factor tree का ये वीडियो अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को like and subscribe जरूर कीज़े